चलिए तीसरी खबर पर चर्चा कर लेते हैं, जो कि बिहार से है, जहां सियासत में बड़ी हलचल देखने को मिल रही है। आरजेडी से तनाव के बीच नीतीश कुमार एक बार फिर राज्य में नई सरकार की कवायद कर रहे हैं। सूत्र बता रहे हैं कि नीतीश कुमार एनडीए के साथ सरकार बनाने जा रहे हैं।
बता दें कि 28 जनवरी को नवी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ले सकते हैं नीतीश कुमार। उनके साथ सुशील मोदी डिप्टी सीएम बनाए जा सकते हैं। गणतंत्र दिवस के मौके पर सरकारी कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के बैठने के लिए एक जगह कुर्सी लगाई गई, लेकिन सीएम के बगल वाली कुर्सी को छोड़कर तेजस्वी यादव ने उनसे दूरी बनाकर दूसरी कुर्सी पर अपने पार्टी नेता और विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी के साथ बैठे नजर आए।
बिल्कुल सौम्या, जिससे एक बड़ी तकरार नजर आ रही है। आपको बता दें जेडीयू और आरजेडी के बीच में कहा जा रहा है कि बीजेपी और नीतीश कुमार में डील फाइनल हो चुकी है। बीजेपी नीतीश को दोबारा गले लगाने की तैयारी में दिख रही है। राजनीतिक गलियारों में कई किस्म के फॉर्मूले उछल रहे हैं। एक फॉर्मूला ये है कि शायद विधानसभा भंग कर दी जाए, लेकिन इस बात की भी संभावना जताई जा रही है कि नीतीश को दोबारा मुख्यमंत्री बनाने के लिए बीजेपी राजी हो जाए। अब ये फॉर्मूले लगभग फाइनल होने लगे हैं।
बिल्कुल, बीजेपी सूत्रों से खबर आ रही है कि नीतीश को ही बागडोर दी जा सकती है। लोकसभा चुनाव तक नीतीश सीएम रह सकते हैं। लोकसभा के साथ बिहार में विधानसभा चुनाव कराया जा सकता है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह खुद बीजेपी की तरफ से पूरे अभियान में लगे हुए हैं। गुरुवार रात अमित शाह और बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा की बात हुई है। नड्डा ने अपना केरल का दौरा रद्द कर दिया है। जीतन राम मांझी और चिराग पासवान जैसे एनडीए के अपने सहयोगियों से भी बीजेपी लगातार बात कर रही है।
वहीं इससे पहले 2013 में जदयू ने भाजपा से नाता तोड़कर राजद और कांग्रेस के साथ गठबंधन किया था। 2017 में जदयू ने एनडीए में भाजपा के साथ अपना जुड़ाव फिर से बढ़ा दिया और 2019 का लोकसभा चुनाव और 2020 का बिहार विधानसभा चुनाव एक साथ लड़ा। अगस्त में 2022 में नीतीश कुमार ने मुख्यमंत्री बनने के लिए भाजपा के नेतृत्व वाले एनडीए से नाता तोड़ लिया और महागठबंधन के साथ गठबंधन कर लिया।
देखिए, नीतीश कुमार का ये जो तरीका है ये कोई नया नहीं है। नीतीश कुमार अक्सर इस तरीके से काम करते हैं। उनकी राजनीतिक इसी तरीके से चलती है कि जहां उनको अपना फायदा दिखता है वहीं पर वो पलट जाते हैं। और सियासी गलियारों से अगर बात की जाए तो उनको कई नाम भी दिए जा चुके हैं उनके इस रवैये के चलते। और अब एक बार फिर से ये उठापटक तेज हो गई है कि बीजेपी के साथ नीतीश कुमार की जो डील है वो पूरी तरीके से फिक्स्ड हो चुकी है। और ये अनुमान लगाया जा रहा है कि आज गणतंत्र दिवस पर राज्यपाल द्वारा दिए जा रहे लंच में ये उम्मीद जताई जा रही है कि नीतीश कुमार अपना इस्तीफा भी सौंप सकते हैं। बिहार में बहुमत का जादुई आंकड़ा 122 का है। राजद, कांग्रेस और वाम दलों का आंकड़ा 114, मतलब बहुमत से 8 कम पर रुकता है। नीतीश के तेवर दिखाने के बाद राजद ने हम और जदयू के बागी विधायकों से संपर्क साधा है।